नमस्ते, welcome to the Peepal Farm Helpline. मेरा नाम शाइनी है
मेरा नाम Doctor Gulshan है।
और आज हम जानवरों में होने वाली आंखों की प्रॉब्लम्स के बारे में बात करने वाले हैं। Doctor Gulshan, सबसे कॉमन आंखों के प्रॉब्लम्स जानवरों में क्या-क्या पाई जाती हैं और उनके symptoms क्या-क्या हैं?
जानवरों में जो कॉमन आई प्रॉब्लम्स है उसमें सबसे मेन चीज़ आती है Conjunctivitis. Conjunctivitis आइज़ में इरिटेशन की वजह से हो सकती है। दूसरी प्रॉब्लम है वॉर्म्स, आई वॉर्म्स होते हैं। थर्ड इज़ कैटरेक्ट, जिसको हम मोतिया बोलते हैं, काला मोतिया या सफ़ेद मोतिया। कई बार ऐसा होता है कि विटामिन्स की डेफिशिएंसी की वजह से आई साइट बहुत वीक हो जाती है।
सो Doctor Gulshan, अगर हमारे किसी पेट में ऐसे कोई symptoms दिखते हैं तब क्या करना चाहिए?
मेनली ध्यान रखिए कि अपने पेट की प्रॉपर डाइट रखें, उनको प्रॉपरली टाइमली विटामिन्स देते रहें। सेकंड पॉइंट, जो मैंने कैटरेक्ट की बात करी थी, कैटरेक्ट को हम कुछ हद तक आई ड्रॉप्स की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन अगर उससे परमानेंटली क्योर चाहिए तो आपको ऑपरेट करवाना होगा। एंड then अपने पेट्स की डिवॉर्मिंग आप रेगुलर करते रहिए, इससे वॉर्म्स का खतरा काफ़ी कम रहता है। मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि आप अपने पेट्स को कोई भी मेडिसिन देते हैं तो उससे पहले अपने वेट से ज़रूर कंसल्ट करिए, क्योंकि मेडिसिन की डोज़ एनिमल कंडीशन की सिवियरिटी के ऊपर डिपेंड करता है और कौन सी कंडीशन है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है।
तो Doctor Gulshan, अगर हमारे किसी पेट को आंखों में इंजरी हो जाए या आंखों में कभी कचरा चला जाए, गंदगी चली जाए, तो उससे होने वाले इन्फेक्शन को प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है?
देखिए, अगर आंखों में डेब्रिस चला जाता है तो सबसे पहले आई क्लीनिंग ज़रूरी है। आई क्लीनिंग के लिए आर्टिफिशियल टीयर आई ड्रॉप्स आते हैं, तो आप उनका यूज़ करके पहले तो जो डेब्रिस है उसको फ्लश आउट करिए। अब इन्फेक्शन की बारी है, तो अगर इन्फेक्शन ज़्यादा हो गया है या इन्फेक्शन सेटअप हो गया है तो आप एंटीबायोटिक्स कंटिन्यू करिए। और कई बार ऐसा होता है कि डेब्रिस की वजह से आई आइज़ में ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाती है, ब्लीडिंग की वजह से स्वेलिंग आती है, तो फर्स्ट एड के तौर पे आप अपने पेट के आइज़ में आइस पैक अप्लाई कर सकते हैं, सो that कि स्वेलिंग कम हो जाए और ब्लीडिंग भी कम हो जाए।
Thank you for watching our video. अगर आपके पास और भी कोई सवाल है अपने पेट से रिलेटेड या एनिमल केयर से रिलेटेड, तो आप इस वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करें।